वेरी गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? होप अच्छे होंगे, अपनी स्टडी भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। बच्चों, Hindi में पढ़ रहे हैं पार्ट तीन रोबो। आपने प्रीवियस वीडियो में इस चैप्टर का कंप्लीट किया था भाषा ज्ञान में exercise number first, second and third. तो होप सारे बच्चों ने इसे कंप्लीट कर लिया है। बहुत से बच्चों ने अभी इसे नहीं कंप्लीट किया है। बच्चों, यहाँ से देखकर आप एक्सरसाइज नंबर फ़र्स्ट, सेकेंड और थर्ड को कंप्लीट करेंगे। बच्चों, आज हम लोग एक्सरसाइज कंप्लीट करने वाले हैं कहानी से आगे, तो आप सभी ओपन करेंगे पेज नंबर ट्वेंटी वन। कहानी से आगे सोचो, यदि रोबोट भी इंसानों की तरह अपनी इच्छा से कार्य करने लगे तो क्या होगा? तो बच्चों, आपको इसे सोचना है और इसका उत्तर अपने शब्दों में लिखना है। ओके, प्रश्न नंबर दो है, यदि आपके पास ऐसा रोबोट हो जो आपके सारे कार्य कर दे तो आप उससे कौन-कौन से कार्य करवाना पसंद करेंगे? तो बच्चों, आपको इसका आंसर सोचना है और अपने शब्दों में इसे लिखना है और इसका उत्तर बच्चों आप अपनी Hindi की कॉपी में लिखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखते हैं नन्हे हाथों से। इनमें से जो कार्य रोबोट नहीं कर सकता उस पर आप गलत का निशान लगाइए। बच्चों, यहाँ पर देखिए चित्र बने हैं, तो आपको चित्र देखकर पहचानना है कि कौन सा कार्य ऐसा है जिसे रोबोट नहीं कर सकता है। उस पर आपको बच्चों क्या करना है, गलत का निशान लगाना है और जो कार्य रोबोट कर सकते हैं उस पर आपको सही का निशान लगाना है। ओके बच्चों, तो ये वर्क आपको अपने आप से ही करना है, आपको नीचे वाला नहीं करना है बच्चों। आपको कहानी से आगे के दोनों प्रश्नों के उत्तर सोचकर अपनी Hindi की कॉपी में बहुत ही अच्छी राइटिंग में लिखना है। नन्हे हाथों से चित्र देखकर पहचानना है, जो कार्य रोबोट कर सकते हैं उस पर सही का निशान लगाएंगे, जो कार्य रोबोट नहीं कर सकते उस पर आप गलत का निशान लगाएंगे। और ये वर्क बच्चों आप बुक में करेंगे। Okay, thank you.